दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार में 11 चरणों में होंगे पंचायत चुनाव, नीतीश कैबिनेट ने दी मंजूरी, 24 अगस्त को जारी होगी अधिसूचना। जी हां, बिहार सरकार ने ग्राम पंचायत और ग्राम कचहरी के चुनाव की तिथि घोषित कर दी है। 11 चरणों में चुनाव होंगे, जिसकी अधिसूचना 24 अगस्त को जारी होगी। इसके साथ ही संबंधित क्षेत्रों में आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। 24 सितंबर को पहले चरण का और अंतिम चरण का मतदान 12 दिसंबर को होगा। इस तरह राज्य में करीब ढाई महीने तक पंचायत चुनाव की प्रक्रिया चलेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में कुल सत्रह प्रस्तावों को मंजूरी दी गई है। आपको बता दें कि पहला चरण 24 सितंबर, दूसरा चरण 29 सितंबर, तीसरा चरण 8 अक्टूबर, चौथा चरण 20 अक्टूबर, पांचवा चरण 24 अक्टूबर, छठा चरण तीन नवंबर, सातवां चरण पंद्रह नवंबर, आठवां चरण चौबीस नवंबर, नौवां चरण उनतीस नवंबर, दसवां चरण आठ दिसंबर और ग्यारहवां चरण बारह दिसंबर को संपन्न होगा। अगली बड़ी खबर, राज्य कर्मियों को नीतीश सरकार का तोहफा, डीए में ग्यारह फीसदी का इजाफा, कैबिनेट की मिली मंजूरी। जी हां, केंद्र की तर्ज पर बिहार सरकार ने भी राज्य कर्मियों के डीए में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया है। सरकारी कर्मी और पेंशन भोगियों को एक जुलाई 2021 के प्रभाव से अट्ठाईस प्रतिशत महंगाई भत्ता दिया जाएगा। इसको लेकर बाईस सौ सोलह करोड़ रुपए का भार बिहार सरकार पर बढ़ेगा। मंगलवार को नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में इसकी मंजूरी दे दी गई है। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी से बहाल होंगे पैंतालीस हजार आठ सौ बिरानवे प्रधान शिक्षक व प्रधान अध्यापक, सरकार ने दी मंजूरी। जी हां, राज्य के प्राथमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पैंतालीस हजार आठ सौ बिरानवे हेडमास्टर की कमीशन से सीधी नियुक्ति होगी। इनमें चालीस हजार पाँच सौ अंठावन पद प्राथमिक स्कूल के प्रधान शिक्षकों की, जबकि तिरपन सौ चौंतीस प्रधान अध्यापक के पद उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय के होंगे। शिक्षा विभाग के प्रधान शिक्षक व प्रधान अध्यापकों की नियुक्ति व सेवा शर्तें नियमावली 2021 के दो अलग अलग प्रस्तावों को मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में मंजूरी दी गई है। आपको बता दें कि प्रधान शिक्षक और प्रधान अध्यापक के नए समग्र के पदों पर सिर्फ शिक्षक ही दावेदार होंगे। वे ही कमीशन द्वारा आहूत सीमित प्रतियोगिता परीक्षा के लिए मान्य आवेदक होंगे। प्राथमिक स्कूल में प्रधान शिक्षक पद के लिए अर्हता सरकारी स्कूल में आठ साल का शिक्षण तय किया गया है। वहीं उच्च माध्यमिक स्कूलों में प्रधान अध्यापक के पदों के लिए अपने मूल कोटि में आठ साल पूरा करने वाले सरकारी स्कूल के शिक्षक, जबकि निजी विद्यालयों में बारह साल की सेवा पूरी करने वाले शिक्षक योग्य होंगे।
बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ पीड़ितों को मिलेगी सरकारी मदद, फसल नुकसान होने पर मिलेगा मुआवजा। जी हाँ, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने कहा कि सभी बाढ़ पीड़ितों को फसल मुआवजा समेत सभी सरकारी सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। एक भी बाढ़ पीड़ित परिवार इससे वंचित नहीं किया जाएगा। ये मंगलवार को बाढ़ पीड़ितों का हाल जानने के लिए मोहनपुर आए थे। इस दौरान जौनपुर में निर्माणाधीन फोरलेन सड़क पर बाढ़ पीड़ितों को संबोधित करते हुए कहा कि उन्होंने प्रयास कर फरक्का बांध को खुलवाया नहीं होता तो बाढ़ का जलस्तर और ऊंचा होता। बड़ी खबर, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का सीएम नीतीश ने किया हवाई सर्वेक्षण, खगड़िया, बेगूसराय और भागलपुर की स्थिति का लिया जायजा। बिहार में बाढ़ से लोग काफी परेशान हैं। अभी भी कई ऐसे जिले हैं जहां बाढ़ तबाही मचा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल बाढ़ प्रभावित जिलों का हवाई सर्वेक्षण किया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल भागलपुर, बेगूसराय और खगड़िया में एरियल सर्वे कर बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने बाढ़ राहत कैंप का भी निरीक्षण किया। बेगूसराय के मटिहानी प्रखंड के खोरमपुर गांव में मंगलवार को मुख्यमंत्री ने बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने बाढ़ पीड़ितों से मुलाकात की और बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया। आपको बता दें कि बिहार में गंगा, कोसी सहित अन्य कई सहयोग नदियां उफान पर है, जिसके कारण अलग अलग हिस्सों में बाढ़ का कहर जारी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकारियों के साथ बाढ़ राहत एवं बचाव कार्यों के साथ साथ कम्युनिटी किचन की भी समीक्षा की। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने हाई स्कूल पखरा नवगछिया में चल रहे राहत शिविर में बाढ़ पीड़ितों को चिकित्सा सुविधा सुचारू रूप से उपलब्ध कराए जाने की बात कही। बड़ी खबर, बाढ़ पीड़ितों के लिए सीएम नीतीश का बड़ा ऐलान। शिविर में महिलाओं को बेटी होने पर पंद्रह हजार और बेटा होने पर दस हजार देगी सरकार। बिहार के लोग इस वक्त बाढ़ से काफी परेशान हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार हवाई सर्वेक्षण कर लोगों की समस्याओं का जायजा ले रहे हैं और उन तक ज्यादा से ज्यादा मदद पहुंचाने के लिए अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने गर्भवती महिलाओं की मॉनिटरिंग करने का निर्देश भी जारी किया है। सीएम ने कहा कि शिविर में गर्भवती महिलाएं अगर बेटे को जन्म देती है तो सरकार दस हजार और बेटी होने पर पंद्रह हजार रुपये देगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार के खजाने पर पहला हक आपदा पीड़ितों का है। बड़ी खबर, बिहार में मौसम विभाग का अलर्ट, पांच जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी। जी हां, बिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदला हुआ है। पटना समेत कई जिलों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। तेज बारिश और वज्रपात को लेकर मौसम विभाग ने नया अलर्ट जारी किया है। अगले 24 घंटे में मौसम की स्थिति को देखते हुए बिहार के पांच जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। पटना, भोजपुर, सारण, वैशाली और बक्सर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा राज्य के अन्य जिलों में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की भी अनुमान लगाई गई है।
बड़ी खबर, एस सी और पिछड़ों के पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए नई योजना, राज्य सरकार ने बढ़ाई आय सीमा। जी हाँ, बिहार में अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं को पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए नीतीश सरकार ने नई नीति बना दी है। राज्य कैबिनेट ने कल इसकी मंजूरी मिल गई है। सरकार ने इस वर्ग के छात्र छात्राओं को पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आय सीमा बढ़ा दी है। दरअसल पहले एस सी से लेकर पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना चल रही है, लेकिन इसका लाभ उन्हीं छात्राओं को मिलता था जिनकी पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए तक होती थी। ढाई लाख रुपए की आय सीमा केंद्र सरकार ने तय कर रखी है, जिसे अब बिहार सरकार भारत सरकार द्वारा ढाई लाख रुपए आय की सीमा को बढ़ाकर तीन लाख रुपए करेगी। बड़ी खबर, रसोई गैस सिलेंडर के बाद बिहार में अब चीनी चावल की कीमत में बढ़ोतरी। जी हां, रसोई गैस सिलेंडर के बाद बिहार में एक साल से स्थिर चीनी के भाव में अचानक चार रुपये प्रति किलो का इजाफा हो गया है। इससे चाय की चुस्की कुछ कड़वी हो गई है। चार दिन पहले तक खुदरा बाजार में चीनी की कीमत चालीस रुपये प्रति किलो था, लेकिन कल खुदरा बाजार में चीनी चौवालीस रुपये प्रति किलो बिका है। साथ ही आपको बता दें कि बिना सब्सिडी वाले रसोई एलपीजी सिलेंडर के दाम एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। सरकारी तेल कंपनियों ने सोमवार को देर रात घरेलू एलपीजी सिलेंडर का दाम पच्चीस रुपये बढ़ा दिया है। इसके साथ ही पटना में एलपीजी सिलेंडर की कीमत अब नौ सौ अंठावन रुपये हो गया है। इससे पहले रसोई एलपीजी की कीमत नौ सौ तैंतीस रुपये थी। वहीं कॉमर्शियल सिलेंडर पाँच रुपये सस्ता हो गया है। अब यह सिलेंडर अठारह सौ छत्तीस रुपये हो गया है। पहले इसकी कीमत अठारह सौ इकचालीस रुपये थी। बड़ी खबर, आज से इंटर में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू, सत्रह लाख सीटों पर बिहार बोर्ड जारी करेगी सूची। जी हाँ, बिहार में प्लस टू स्कूलों और कॉलेज में इंटर में एडमिशन के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट बुधवार यानी आज जारी हो जाएगी। इसके साथ ही कॉलेज और स्कूलों को एडमिशन प्रक्रिया भी शुरू कर देनी होगी। Online facility system for student यानी कि W W dot O F S S Bihar dot in portal के जरिए स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट आज ग्यारह बजे दिन में जारी किया जाएगा। स्टूडेंट को एडमिशन के लिए इंटीमेशन लेटर दिया जाएगा। स्टूडेंट को अपने यूजर आईडी डालकर लेटर को अपलोड करना होगा। इसके बाद आवंटित संस्थानों में एडमिशन लेना होगा। आपको बता दें कि राज्य के तीन हजार छह सौ उनतीस से अधिक प्लस टू स्कूल और कॉलेजों में सत्रह लाख से अधिक सीटों पर ग्यारहवीं में एडमिशन 24 अगस्त तक होगा। बड़ी खबर, बिहार के पंचायतों में खोलने लगे हैं आरटीपीएस सेंटर। अब अपने ही गांव में आसानी से बना सकेंगे आवासीय सहित ये सर्टिफिकेट। जी हां, बिहार में अब आपके गांव में ही आवासीय, जाति और आय प्रमाण पत्र आसानी से बन सकेगा। इसके लिए हर एक पंचायत में आरटीपीएस सेंटर खोलना शुरू हो गया है। आपको बता दें कि पहले इन दस्तावेज को बनाने के लिए लोगों को ब्लॉक का चक्कर लगाना पड़ता था। पिछले दिनों आरटीपीएस सेंटर खोलने का ऐलान पंचायती राज मंत्री ने किया था, जिसके बाद इसे अब खोल दिया गया है।
बड़ी खबर, राजगीर की तरह बौसी में भी मिलेगा रोपवे का आनंद, जानिए कब से ले सकेंगे मंदार की वादियों का मजा। जी हाँ, पर्यटन नगरी मंदार देश विदेश से भ्रमण को आने वाले सैलानी जल्द ही रोपवे का आनंद ले सकेंगे। उम्मीद जताई जा रही है कि अगस्त माह में ही इसका उद्घाटन हो जाएगा, जिसके बाद पर्यटक ऊंचाई से मंदार की वादियों का मजा ले सकेंगे। मालूम हो कि मंदार का रोपवे बिहार का तीसरा राज्य मार्ग होगा। आपके जानकारी के लिए बता दें कि सबसे पहले रोपवे बिहार के नालंदा जिले के राजगीर में उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था, जबकि रोहतास किला पर जाने के लिए भी रोपवे का निर्माण किया गया है। यह बिहार का दूसरा राज्य मार्ग था। अब मंदार में रोपवे बिहार का तीसरे रोपवे है, जो यहाँ के लोगों के लिए सपना था। बड़ी खबर, बिहार पुलिस करेगी हिंदी शब्दों का प्रयोग, फाइल में नहीं दिखेंगे अब अंग्रेजी के शब्द। जी हाँ, आने वाले समय में सरकारी फाइलों से अंग्रेजी के शब्द और कम होंगे। खासकर बिहार पुलिस अपने फाइलों व थाना के कामकाज से अंग्रेजी शब्द को हटाने के लिए और प्रयास करेगी। दरअसल राजभाषा हिंदी को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय ने संसदीय राजभाषा समिति के निर्देश का जिक्र करते हुए राज्यों को पत्र लिखा है। इस पत्र में सत्तर से ज्यादा अंग्रेजी के शब्द और टिप्पणियों की चर्चा की गई है। उस खास शब्दों की जगह हिंदी शब्दों का इस्तेमाल करने को कहा गया है। बड़ी खबर, आधा बिहार कोरोना संक्रमण से मुक्त, पटना सहित सत्ताईस जिलों में नहीं मिले कोरोना के नए मरीज। जी हाँ, कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बाद अब राज्य में कोरोना संक्रमित की संख्या में तेजी से गिरावट दर्ज की जा रही है। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य के 27 जिलों में एक भी कोरोना संक्रमित नहीं पाए गए हैं। इधर सिर्फ ग्यारह जिलों में चौदह नए संक्रमित ही पाए गए हैं। राजधानी पटना में भी कोई कोरोना मरीज नहीं मिला है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में तीन करोड़ से अधिक लोग ले चुके हैं कोविड का टीका, दिसंबर तक छह करोड़ टीकाकरण का है लक्ष्य। जी हाँ, बिहार सरकार का मिशन छह करोड़ कोविड टीकाकरण अभियान सफल होता दिख रहा है। आम लोगों में टीकाकरण के प्रति बड़े उत्साह और वैक्सीन की आपूर्ति में सुधार होने के बाद बदलाव दिखने लगा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे लगातार टीकाकरण अभियान पर नजर बनाए हुए हैं। इसके बदौलत अपने मिशन का आधा लक्ष्य अगस्त में ही स्वास्थ्य विभाग ने पा लिया है। मिली जानकारी के अनुसार राज्य में अब तीन करोड़ पाँच लाख उनहत्तर हजार से अधिक लोगों को कोरोना वायरस से बचाव का लगाया जा चुका है। राज्य में करीब पचास लाख लोग वैक्सीन की दोनों डोज, जबकि करीब ढाई करोड़ लोग एक डोज ले चुके हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में गैस सिलेंडर और चीनी चावल के अलावा और किन चीज़ों की कीमत में बढ़ोतरी हुई है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।